जब भी हम कोई बी टू सी कंपनी को एनालाइज करते हैं तो हम ये देखते हैं कि उनके एंड प्रोडक्ट्स की डिमांड कैसी है। तो जैसे कि अगर हम ऑटोमोबाइल सेक्टर की बात करें तो ऑटोमोबाइल सेक्टर में हम ये देखेंगे कि उनके टू व्हीलर और फोर व्हीलर्स की डिमांड कैसी है। बट वहीं अगर हम बी टू बी सेगमेंट की बात करें तो हम ये देखेंगे कि उनके बायर्स की इंडस्ट्री ग्रोथ कैसी है और उनके प्रोडक्ट की डिमांड कैसी है। जैसे कि अगर हम टायर इंडस्ट्री को अगर एनालाइज करें जो कि टू व्हीलर्स के लिए टायर बनाती है, तो हम ये देखेंगे कि उनके टू व्हीलर्स की डिमांड कैसी है। तो जब भी हम इन्वेस्ट करने जाते हैं तो हमारे दिमाग में सबसे ज्यादा एफ एम सी जी या फार्मा सेक्टर्स ही आते हैं, बट क्योंकि ये ऑलरेडी इतने ज्यादा हाई वैल्यूएशन पे होती है तो हम इनमें इन्वेस्ट नहीं कर पाते हैं। बट हम इनमें इनडायरेक्टली भी इन्वेस्ट कर सकते हैं इनके सप्लायर्स के थ्रू और इन कंपनीज में अपना एक्सपोजर ले सकते हैं। तो आज हम एक ऐसी ही कंपनी के आईपीओ के बारे में जानने वाले हैं जो मल्टीपल हाई ग्रोथ इंडस्ट्रीज को अपने प्रोडक्ट्स को सप्लाई करती है। Hello everyone, welcome back to Ticker. मैं हूं कीर्ति। आज हम जानने वाले हैं laxmi organics के आईपीओ के बारे में। जानेंगे इस कंपनी से रिलेटेड सारी चीजें जैसे कि Company Profile, risk, strengths, financials and और भी बहुत कुछ। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पे न्यू है या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर किस बात का, जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहे। laxmi organic एक स्पेशलिटी chemical manufacturing कंपनी है जो कि दो ब्रॉड कैटेगरीज ऑफ प्रोडक्ट्स में डील करती है, जैसे कि acetyl and speciality intermediates. Acetyl mainly use किया जाता है फार्मा फॉर्मुलेशंस में, प्रिंटिंग इंक्स में, एडेसिव्स और कोटिंग्स में, और वहीं Speciality Intermediates यूज किया जाता है फार्मा, एग्रोकेमिकल और सिंथेसिस मैन्युफैक्चरिंग में। और वो ला रहे हैं 600 करोड़ का आईपीओ, जिसमें से 300 करोड़ है फ्रेश इशू और 300 करोड़ जो है वो सेल ऑफ कर रहे हैं। इनके प्रमोटर्स है Yellowstone Trust and Ravi Goenka, जिसमें से येलोस्टोन ट्रस्ट अपने स्टेक्स को सेल कर रहे हैं और ये प्रोसीडिंग्स वो यूज कर रहे हैं अपने वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स के लिए और उनकी सब्सिडरीज के कैपिटल एक्सपेंडिचर और अदर पर्पस के लिए। इस टेबल से आप देख सकते हैं कि वो नेट प्रोसीड्स को किस तरीके से यूज करने वाले हैं। laxmi organic ने अपने ऑपरेशन स्टार्ट तो 1989 में किए थे और वो इंडिया में सिंगल लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर्स है इथेल एसिटेट के। चलिए समझते हैं कि आखिर ये इथेल एसिटेट होता क्या है। तो बेसिकली ये एक सॉल्वेंट है जो कि packaging, polyester, paints, cleaning mixtures और परफ्यूम वगैरह में यूज़ किया जाता है। और ये इसलिए भी प्रेफर किया जाता है क्योंकि ये लो कॉस्ट के होते हैं और इनकी टॉक्सिसिटी लेवल भी कम रहता है और इसमें इनका market share है अराउंड 30% का। इसके साथ laxmi organics डिकेटिन डेरिवेटिव्स भी बनाते हैं। डिकेटिन डेरिवेटिव्स यूज होते हैं पेपर, फार्मास्यूटिकल्स, एग्रोकेमिकल्स और डाई और पिगमेंट्स वगैरह के लिए। ट्रेडिशनली इंडिया में डिकेटिन की डिमांड पूरी करने के लिए चाइना और यूरोप से इंपोर्ट कराया जाता था, बट laxmi organic ने ये प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर किया और इंडिया के ओनली मैन्युफैक्चरर बने और डोमेस्टिक मार्केट में अच्छा प्रेजेंस बनाया। और इसमें इनका 55% ऑफ market share है in terms of revenue of fiscal year के लिए और ये लार्जेस्ट सप्लायर बने यूरोप के लिए इन 2019। ओवर द ईयर लक्ष्मी ने अपने ऑपरेशंस को काफ़ी अच्छा स्केल किया है और ग्लोबली अपने फुटप्रिंट्स को बढ़ाए भी है और ये आज के डेट में ओवर 30 कंट्रीज में है, जैसे कि China, Netherlands, Russia, Singapore, UK and USA. Even उन्होंने अच्छे और बड़े प्लेयर्स के साथ अपने लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप्स भी बिल्ड किए हैं, जैसे कि आप इस लिस्ट में देख सकते हैं। और इनके जो टॉप 10 कस्टमर्स हैं उससे अराउंड इनको 25% का रेवेन्यू भी जनरेट होता है, जैसे कि आप इस टेबल से देख सकते हैं। लक्ष्मी ऑर्गेनिक ने अपना कस्टमर कंसंट्रेशन कम मेंटेन किया है और कोई भी कस्टमर 10% से ज़्यादा का रेवेन्यू कंट्रीब्यूट नहीं करता है, जिससे किसी भी एक कस्टमर को खो देने से इतना इम्पैक्ट इनके कंपनी के रेवेन्यूज पे नहीं पड़ता है। और क्लाइंट्स के साथ साथ इनके ऑफिसेज भी हैं नीदरलैंड, शंघाई और यूएई में, जिससे वो इंटरनेशनल डिमांड का अंदाज़ा लगा पाते हैं और अपनी डिमांड को कम ज़्यादा कर लेते हैं और अपने कस्टमर बेस भी इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये तो हो गई कंपनी की बेसिक डिटेल्स। चलिए अब जानते हैं कुछ मेजर फैक्टर्स जिससे इनके रेवेन्यू पे काफ़ी इंपैक्ट आ सकता है। तो first of all Laxmi Organic most of the products जो बनाती है वो कमोडिटीज़ है, यानी एंड प्रोडक्ट्स नहीं है, जिसकी वजह से उनके पास ज़्यादा प्राइसिंग पावर नहीं रहती है। इसी के साथ लक्ष्मी ऑर्गेनिक जो भी रॉ मटेरियल अपने प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने के लिए यूज़ कर रही है उसके प्राइस बढ़ने के चांसेस हैं because of demand and supply या इकोनॉमिकल पॉलिटिकल इशू या ट्रांसपोर्टेशन, लेबर कॉस्ट या एक्सेट्रा। इनके रॉ मटेरियल एक्सपेंसेस आप इस टेबल से देख सकते हैं। तो अराउंड 50 टू 60% टोटल एक्सपेंस का सिर्फ रॉ मटेरियल में ही चला जाता है। तो ये जो रॉ मटेरियल खरीदते हैं वो रेप्यूटेड सप्लायर्स से लेते हैं, बट इनके किसी भी सप्लायर्स के साथ कोई लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, just because of demand and supply. और इन्हें जब मटेरियल्स चाहिए होते हैं तब वो मल्टीपल सप्लायर्स से कोटेशन मंगा लेते हैं। इनका जो कॉमन रॉ मटेरियल है वो है एसिटिक एसिड, जो कि इनके दोनों प्रोडक्ट्स में यूज होता है, Acetyl intermediates and speciality intermediates में। इसके प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट भी होते हैं। इसी के साथ जो एक और कॉमन रॉ मटेरियल इन्हें चाहिए होता है वो है इथेनॉल, जो कि मॉनसून पे डिपेंड करता है, तो इसकी वजह से सीजनल अवेलेबिलिटी की प्रॉब्लम हो जाती है। तो क्योंकि कुछ ही सप्लायर्स है जिससे किसी भी तरीके का डिसरप्शन से इनके ऑपरेशंस में काफ़ी इंपैक्ट आ सकता है और इन्हें कॉम्पिटिटिव प्राइस में हो सकता है कि मटेरियल ना मिले। laxmi organics लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है यूरोप के लिए इथेल एसिटेट का, जो कि अच्छी बात है। और इनका रेवेन्यू फ्रॉम एक्सपोर्ट्स कुछ इस तरह है, यानी टोटल रेवेन्यू ऑफ ऑपरेशंस का अराउंड 20 टू 25% जनरेट हो रहा है सिर्फ एक्सपोर्ट बिजनेस से। तो ये परसेंटेज तो बहुत अच्छा लग रहा है, but in case global countries में कुछ भी होता है तो इससे लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स को काफ़ी इंपैक्ट आएगा। जैसे रीच ने यूरोपियन कंट्रीज और अदर कंट्रीज में टॉक्सिक सॉल्वेंट्स बैन कर दिए हैं, तो इससे ऑल्दो लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स को फ़ायदा होगा क्योंकि वो जो इथेल एसिटेट मैन्युफैक्चर करते हैं वो ग्रीन सॉल्वेंट है, तो जो प्रोडक्ट बैन हुए हैं उसकी जगह ई ए यूज़ होगा, तो इसका बेनिफिट लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स को मिलेगा ही मिलेगा। इसके साथ ही लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स ने मितेनी के कुछ एसेट्स को एक्वायर किया है, जो कि एक इटालियन मैन्युफैक्चरर है of organic fluoro speciality chemicals, और वो एक्सपर्टीज है इलेक्ट्रोकेमिकल फ्लोरिनेशन प्रोसेस में। तो उन्होंने मितेनी के प्लांट्स, मशीनरी और पेटेंट्स एक्वायर किए हैं जो कि वो इंडिया में सेटअप करेंगे और इससे लक्ष्मी के प्रोडक्ट लाइन में एक और प्रोडक्ट ऐड हो जाएगा और इससे उनको डेफिनेटली लिवरेज तो मिलेगा ही। बट उन्होंने ये एक्विजिशन अपने सब्सिडरीज के थ्रू किया है। लक्ष्मी ऑर्गेनिक की आठ डायरेक्ट सब्सिडरीज है जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, जिसमें से चार सब्सिडरीज नॉन ऑपरेशनल है और ये पर्टिकुलर एक्विजिशन इन्होंने Yellowstone fine chemical private limited के साथ किया है। ये भी नॉन ऑपरेशनल ही है, बट इन्होंने इस कंपनी के थ्रू ही एक्विजिशन किया है जिससे वो न्यू मैन्युफैक्चरिंग प्लांट बनाएंगे। और जैसा कि हमने स्टार्टिंग में देखा था कि वो अपने नेट प्रोसीड का यूज इस कंपनी के इन्वेस्टमेंट्स के लिए भी करेंगे। और जैसा कि इनकी दो प्रोडक्ट्स हैं, acetyl intermediates and speciality intermediates, तो इसमें जो Acetyl Intermediates है उससे इनको अपने टोटल रेवेन्यू का मोर देन फिफ्टी परसेंट के रेवेन्यूज जनरेट होते हैं, जो कि आप इस टेबल से देख सकते हैं। तो इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट में अगर कोई डिक्लाइन आता है या फिर कंपटीशन इंक्रीज हो जाता है तो इनके रेवेन्यू पे डेफिनेटली इंपैक्ट आएगा। वहीं Speciality Intermediate से अराउंड थर्टी परसेंट का रेवेन्यू इन्हें जनरेट होता है। चलिए इनका रेवेन्यू भी अब हम चेक कर लेते हैं। रेवेन्यूज तो बढ़ते हुए दिख रहे हैं बट ज़्यादा प्रपोर्शन से नहीं। पिछले तीन साल में सिर्फ तीन परसेंट के सी ए जी आर ग्रोथ से ही बढ़ रहा है। और अगर हम पीयर्स देखें लक्ष्मी ऑर्गेनिक के तो उनके कुछ ही लिस्टेड पीयर्स हैं, जैसे कि आरती इंडस्ट्रीज, रुसारी बायोटेक जिसका लास्ट ईयर ही आईपीओ आया था। तो अगर हम टोटल रेवेन्यू कंपेयर करें तो लक्ष्मी ऑर्गेनिक का रेवेन्यू अपने पीयर्स के कंपैरिजन में काफ़ी कम है। और इनके प्रोडक्ट्स कुछ ऐसे तरीके के हैं जिससे इनका कस्टमर बेस काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड है। उनके प्रोडक्ट्स बहुत से इंडस्ट्रीज में यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि pharma, agrochemical, dyes and pigments, inks and coating etcetera. तो ये डाइवर्सिफिकेशन उन्हें हेल्प करता है किसी भी तरीके की इंडस्ट्री स्पेसिफिक डिसरप्शन से। आप इस टेबल से देख सकते हैं कि उनके टोटल रेवेन्यू से कितना परसेंटेज कौन सी इंडस्ट्री से आ रहा है। इसके साथ ही जिन कंट्रीज पे ये एक्सपोर्ट करते हैं उसमें भी कंसंट्रेशन कम है। जैसे कि आप ये टेबल से देख सकते हैं इनका मेजर रेवेन्यू इंडिया से ही जनरेट होता है एंड then बाकी कंट्रीज से। अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो वो पिछले तीन सालों में डिक्लाइन हुआ है तीन परसेंट के सी ए जी आर से। इनका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड कम हुआ है बट रीजनेबल है, बट पीयर्स के कंपैरिजन में भी कम है। वहीं रिटर्न ऑन इक्विटी भी पीयर्स के अगेंस्ट में कम है। और अगर हम पीई देखें तो वो है 45 टाइम्स। और सभी तरीके की केमिकल कंपनीज हाई वैल्यूएशंस पे हैं, इवन लक्ष्मी ऑर्गेनिक भी। बट आपको लिस्टिंग गेन के लिए अप्लाई करना है तो आप कर सकते हैं, क्योंकि इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम हंड्रेड परसेंट दिखा रहा है। But for the long term ये commodity-based chemical बिजनेस पे है। तो जैसा कि हमने डिस्कस किया था कि ये लो मार्जिन में सेल करती है, तो ये कंपनी वेल्थ क्रिएट कर पाएगी या नहीं, ये डिपेंड करेगा कि वो कैसे अपने आप को इवॉल्व करती है लो सेलिंग मार्जिन और स्लो ग्रोथ से into high margin and growth. तो ये तो हो गई कंपनी के सारे financials, company profile, risk and strengths की बात। अब जल्दी से देख लेते हैं कि कंपनी की आईपीओ डिटेल्स क्या है।
IPO की डेट है 15 मार्च से 17 मार्च। IPO में फ्रेश इशू और ऑफर फॉर सेल दोनों ही है। IPO का प्राइस बैंड है वन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ से वन थर्टी रुपीज़ और इसका लिस्टिंग डेट है twenty fifth March. I hope आपको आज का हमारा ये IPO analysis अच्छा लगा होगा। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हाँ, कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा कि क्या आप इस IPO के लिए अप्लाई करने वाले हैं या नहीं। Thank you.